आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, फरवरी की जीएसटीआर वन भरने से पहले इस वीडियो को देख लेना। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? भैया जब आप फरवरी की जीएसटीआर वन भरने जाओगे तो इस बार की जो जीएसटीआर वन है उसमें दो टेबल एक्स्ट्रा इंसर्ट हो गई हैं और बहुत सारे लोगों की क्वेरी है मेरे पास कि साहब ये दो टेबल्स को कैसे फाइल करें। एक है टेबल नंबर 14 और एक है टेबल नंबर 15। तो अगर आपका कोई क्लाइंट फ्लिपकार्ट अमेजन के थ्रू माल बेच रहा है, अगर आपका कोई क्लाइंट जोमेटो के थ्रू, स्विगी के थ्रू काम कर रहा है, तो आपको ये वीडियो अंत तक देखना है, जिससे कि आपकी सारी समस्या का समाधान इसी वीडियो के अंदर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं कि इन टेबल्स को भरे कैसे। तो मैं आपको एक सॉफ्टवेयर बताता हूँ जिसकी वजह से आप इन सारी की सारी डिटेल्स को बहुत आसानी से भर सकते हैं और ये सॉफ्टवेयर चलाना बड़ा आसान है। तो हम जाएंगे गूगल पर, ट्रायल वर्जन आपको फ्री में मिल जाएगा और आप यहाँ से अपनी जीएसटीआर वन को भर सकते हैं। तो गूगल पर जाकर आपको रिपोर्टिक डॉट इन पर जाना है और यहाँ पर जाकर लॉगिन कर देना है। यहाँ पर जाकर लॉगिन कर देना है। सर इसकी खास बात क्या है वेबसाइट की? भैया इस वेबसाइट की खास बात ये है कि ये स्पेशली ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन के लिए बनाया गया है। तो अगर मुझे ई कॉमर्स की कोई भी कंपनी की डिटेल डालनी होती है तो मैं इस वेबसाइट को यूज करता हूँ। तो मैं आपको इसमें लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर लॉगिन करने के लिए जैसे आप सिंपल फेसबुक पे लॉगिन करते हो, इस तरीके से यहाँ पर लॉगिन कर लोगे, ईमेल आईडी पासवर्ड बना लोगे। तो सबसे पहले आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है, अपने आप को साइन अप कर देना है। साइन अप करने के बाद जैसे ही आप इसके अंदर लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद बहुत ही इजी प्रोसेस है। जैसे ही आपने यहाँ पर लॉगिन कर लिया तो अभी आप देखोगे हमने कोई भी क्लाइंट यहाँ पर ऐड नहीं करा। तो मान लो जैसे आपको किसी की रिटर्न फाइल करनी है, जैन ट्रेडर्स है, ठीक है ना, या जैन ढाबा है, उसकी रिटर्न फाइल करनी है, तो आप यहाँ पर जाकर क्या करोगे, ऐड क्लाइंट करोगे। तो यहाँ पर सिंपली बड़ा आसान तरीके से ऐड क्लाइंट हो जाता है। आपको ट्रेड नेम डालना है, ठीक है ना, उसके बाद पार्टी का नाम डालना है, उसका जीएसटीएन नंबर डालना है, तो कुछ बेसिक डिटेल ये आपसे मांगेगा और ये यहाँ पर पूरा का पूरा ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, इसके बाद आपको कुछ नहीं करना। ये सॉफ्टवेयर, ये जो वेबसाइट बनी है, ये अपने आप सारा काम कर लेगी। क्योंकि जब आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के थ्रू माल बेचते हो, चाहे आप फ्लिपकार्ट के थ्रू बेचो, चाहे आप अमेजन के थ्रू बेचो या जोमेटो स्विगी के थ्रू बेचो, तो वो आपको एक रिपोर्ट भेजते हैं। आपको क्या करना है, उन रिपोर्ट्स को अपने पास डाउनलोड करके रख लेना है और वो जो रिपोर्ट्स है इस सॉफ्टवेयर पर, इस वेबसाइट पर अपलोड कर देनी है, तो आपकी जीएसटीआर वन एकदम से तैयार हो जाएगी। जैसे हमने यहाँ पर क्लाइंट ऐड कर लिया और यहाँ पर हमने उसका जीएसटीएन नंबर डाल दिया और ये सिलेक्ट कर लिया ये रिटर्न कैसे भरेगा, तो हमने यहाँ पर मंथली सिलेक्ट कर लिया। अब हमारे को जो हमारे को डिटेल आई है कहाँ से, फ्लिपकार्ट अमेजन। ध्यान रखना फ्लिपकार्ट अमेजन पर सेक्शन 52 लगता है, फ्लिपकार्ट अमेजन पर सेक्शन 52 लगता है, और अगर आप जोमेटो स्विगी के थ्रू कर रहे हैं तो वहाँ पर सेक्शन 95 लगता है। तो ये जो सॉफ्टवेयर है, ये जो वेबसाइट है, ये दोनों ही चीज़ों के लिए बहुत सही है। अब हम मैं आपको इसके अंदर दिखाता हूँ कि कैसे डिटेल्स को अपलोड करना है। तो यहाँ पर हम जाएंगे, इस पर अपने क्लाइंट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे ये अभी ब्लैंक आ रही है G S T R one, अभी यहाँ पर इसके अंदर कोई भी डेटा नहीं आ रहा। तो हम यहाँ पर, हमारे को यहाँ पर दिखा रहा है भाई फरवरी की रिटर्न है, मंथली है, 2024 है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है इंपोर्ट डेटा, तो हम यहाँ पर जाएंगे इंपोर्ट डेटा पर। सिंपली हमारे को जाना है इंपोर्ट डेटा पे। अगर आप यहाँ पर इंपोर्ट डेटा पर जाकर देखोगे तो यहाँ पर अमेजन भी आ रहा है, फ्लिपकार्ट भी आ रहा है। अगर आप कह रहे हो सर मैं तो मिंत्रा से बेच रहा हूँ तो मिंत्रा भी आ रहा है, ठीक है ना। अगर आप कह रहे हो मीशो से बेच रहा हूँ तो मीशो भी आ रहा है। अगर आप जो भी चीज़ आप कहोगे कि सारी की सारे जिस जिस प्लेटफॉर्म से आप सेल कर रहे हो वो सारा डेटा यहाँ पर आ रहा है। तो इन कंपनियों ने क्या करा होगा, जैसे ही आपका मंथ फिनिश होता है या इनका जो पोर्टल होता है आप वहाँ से रिपोर्ट डाउनलोड कर लेते हो। तो हमने भी क्या करी है, कंपनी से रिपोर्ट डाउनलोड करके रख रखी है। अब मैडम आप इसे अपलोड करके दिखाएं कि इसमें हमने जैसे हमारा मीशो का डेटा है तो हमने क्या करा, मीशो पे गए और यहाँ से उसका जो फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में फाइल को यहाँ पर अपलोड कर दिया। तो यहाँ पर हमारे पास फाइल आपको दिखाई दे रही है, तो हमने इस फाइल को लिया और यहाँ पर सिंपली अपलोड कर दिया। जो जो फाइल भी हमारे पास है यहाँ पर हमने उसे अपलोड कर दिया। तो यहाँ पर हमने एक दोनों जो शीट थी हमारी, फॉरवर्ड सीट भी और रिवर्स सीट भी, दोनों जो हमारे को मीशो ने दी थी हमने यहाँ पर डाल दी। अब मैडम इसे आप सबमिट कर दीजिए। तो जैसे ही अब हम इसे सबमिट कर देंगे तो आप देखोगे अपने आप आपकी G S T R one बन जाएगी और इसी डेटा के बेसिस पर आपकी अपने आप थ्री बी बन जाएगी, आपको कुछ भी नहीं करना है। तो यहाँ पर टोटल कैलकुलेट होकर आ गया कि भाई जो टोटल अमाउंट है दस लाख अट्ठावन हज़ार रुपये है। अगर आप इसे G S T R one के अंदर देखोगे तो वहाँ पर आपको ये दिख जाएगा कि ये वाली सेल कौन कौन से कॉलम में जानी है। भैया ये 14 में जानी है तो 14 में चली जाएगी, 15 में जानी है तो 15 में चली जाएगी। मैं आपको ये चीज़ बता दूं, जो टेबल नंबर 14 है वो किसे भरनी है, सप्लायर को भरनी है, और जो टेबल नंबर 15 है वो जोमेटो स्विगी वालों को भरनी है। तो मैडम हम इसे देख भी सकते हैं कि G S T R one हमारी कैसी दिखाई दे रही है। जैसे ही हमने इंपोर्ट डेटा करा तो यहाँ पर हमारा सारा डेटा ऑटोमेटिकली आ गया कि भैया ये ये डिटेल हमारी है। और आप अगर यहाँ पर कमाल की बात देखोगे, यहाँ पर आप देखोगे जो बी टू सी में जानी है टेबल नंबर 7 में, उसमें भी डिटेल चली गई। और अगर आप यहाँ पर देखोगे supply through e commerce operator, जो हमारी टेबल नंबर 14 में डिटेल जानी है, यहाँ पर, यहाँ पर जो टेबल नंबर 14 में डिटेल जानी है उस डिटेल को भी सॉफ्टवेयर ने अपने आप दिखा दिया कि भैया ये हमारा क्लाइंट था और इसके थ्रू हमने सेल करी थी और इसके ऊपर टीसीएस आना है। इस वाली सेल को जो आपका ई कॉमर्स ऑपरेटर है जो अपनी जीएसटीआर 8 फाइल कर रहा है, आप यहाँ से उससे मैच कर लोगे, आप यहाँ से उससे मैच कर लोगे। ऐसे ही अगर आपकी कोई डिटेल है जिसके ऊपर सेक्शन 95 में टैक्स लगना है, वो डिटेल भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी। ये वाली ट्रांजैक्शन हमारी किस टाइप की थी? ये हमारी थी फ्लिपकार्ट अमेजन टाइप वाली। तो ये वाली हमारी ट्रांजैक्शन को यहाँ पर ऑटोमेटिकली रिपोर्ट कर दिया गया। अब आप पोर्टल पर जाकर अपनी जो टीसीएस वाली रिपोर्ट है वहां से इसे चेक करोगे तो बिल्कुल सही मिलेगी, तो आपके डेटा में कोई गलती नहीं आएगी। और इसके अलावा इसमें और क्या है कि जो H S N wise summary है, अब आपको बताया कि भाई H S N wise summary mandatory है, आपको ये फाइल करनी है। अगर आप बी टू बी बेच रहे हो, ठीक है ना, अप टू 5 करोड़ तक है तो चलो बी टू सी नहीं डालनी, ठीक है, लेकिन बी टू बी है तो उसमें तो डालनी है। और अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है तो उस केस में तो सब में डालनी है। तो यहाँ पर ये H S N wise summary भी इसने ऑटोमेटिकली उठा ली और जो भी बाकी डिटेल आपकी रिपोर्ट के अंदर आएगी सारी की सारी डिटेल वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली चली जाएगी। यहाँ से आपको सिंपल जेसन फाइल बनानी है और इस जेसन फाइल को पोर्टल पर जाकर अपलोड कर देना है, जिससे कि आपकी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मेरे हिसाब से अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि भैया टेबल नंबर 14 में जो सप्लायर होता है वो डिटेल डालता है, और टेबल नंबर 15 और जो टेबल नंबर 15 है जो जोमेटो स्विगी मतलब 95 वाले वो भरते हैं। अब आप यहाँ पर H S N wise summary देख लो, तो जितने भी टाइप के आपके एच एस एन थे उस पर क्या क्या रेट था, ये सारा का सारा यहाँ पर आ गया। और अगर इसमें कोई गलती है तो आप उस गलती को यहाँ पर एच एस एन रेट में जाकर उसे ईजिली चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अगर आपको कोई रेट वगैरह चेंज करना है तो आप यहाँ पर जाकर अगर आपको लग रहा है कुछ गलत है तो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो G S T R 1 है या जो G S T R 3 भी है आपकी मिनटों के अंदर बन जाएगी, क्योंकि यहाँ पर ना जैसे कई लोग जो ऑनलाइन ट्रेडिंग करते हैं उन्हें पता होगा कि भाई उन्होंने फ्लिपकार्ट से भी माल बेचना है, अमेजन से भी बेचना है, मीशो से भी बेचना है और मल्टीपल रिपोर्ट्स है, तो उन्हें वो अगर एक एक करके चढ़ाएंगे तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी। तो ये वाली वेबसाइट उनके लिए बेनिफिशियल है। अब इसमें एक और चीज़ है इंपॉर्टेंट कि यहाँ पर जो है कि जैसे हमने आपको बताया कि जेसन फाइल आप जनरेट करके अपलोड कर दो, अगर आपका ये सारा डेटा टैली पर है, ठीक है ना, या ये सारा डेटा आपका बिजी पर है, या आपने ऐसा डेटा बनाया ही नहीं, ठीक है ना, तो आप इस डेटा को डाउनलोड करके इसे टैली में इंपोर्ट कर लेना।
हम डाउनलोड करके उसमें डाल
और जैसे ही आप इसे टैली में इंपोर्ट करोगे तो टैली के अंदर सारी एंट्री अपने आप हो जाएंगी, ठीक है। तो ये वाला सॉफ्टवेयर इसमें भी आपकी मदद करेगा। तो आपको कैसी लगी है वेबसाइट? अगर आपको इस वेबसाइट में कोई भी दिक्कत आ रही है, कुछ आ रही है, तो मैं इनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब मेरा सजेशन आपको यह है कि आप इसका एक बार डेमो वर्जन जरूर देखें। अगर आपको अच्छा लगता है तो, तो अब आप इसका पेड वर्जन भी कर सकते हैं। तो अगर हमारा कोई क्लाइंट ऐसा होता है जिसमें हमें ई कॉमर्स करना होता है तो हम फिलहाल अभी इसे ही यूज करते हैं, हमारी टीम फिलहाल इसे ही यूज करते हैं। तो ये टेबल नंबर 14 और 15 के लिए बिल्कुल अचूक उपाय है कि अगर आपको ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू कर रहे हैं तो आप इस तरह के सॉफ्टवेयर को, इस तरह की वेबसाइट को यूज कर सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ आपको वीडियो क्लियर हो गई होगी। अगर वीडियो में कोई भी दिक्कत है या आपको लगता है कि कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। ठीक है ना। तो H S N wise summary जब भी आप जैसन जनरेट करें तो H S N wise summary को हमेशा यहाँ पर टिक कर दें, जिससे कि आपकी G S T R one बिल्कुल परफेक्ट बन जाए। आशा करता हूँ वीडियो आपको क्लियर हो गई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.